नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव के परिणामों का अपडेट लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं। पिछले दो राउंड के बारे में तमाम जानकारी हमने दी कि कौन कितने वोट से आगे है और किसको कितने वोट मिले। शुरुआती दो राउंड में BJP के केदार गुप्ता ने अच्छी बढ़त बनाई रखी थी, लेकिन अब केदार गुप्ता BJP के उम्मीदवार का जो बढ़त है वो हर राउंड के बाद कम होता नजर आ रहा है। जेडीयू के manoj kushwaha अब अपनी पकड़ धीरे धीरे मजबूत कर रहे हैं, पहले बढ़त को कम करते दिखाई दे रहे हैं और उम्मीद है कि जैसे जैसे अब राउंड पूरे होते जाएंगे manoj kushwaha आगे आपको बढ़त बनाते नजर भी आएंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि तीसरे राउंड की गिनती भी समाप्त हो गई है और अभी भी BJP के केदार गुप्ता सबसे आगे जरूर चल रहे हैं, लेकिन जेडीयू के manoj kushwaha ने जो बढ़त पहले 2000 की थी उसे 1200 पर लाकर रख दिया है। हम आपको जानकारी भी दे देते हैं कि किसे कितने वोट मिले हैं। तीन राउंड की गिनती के बाद BJP के केदार गुप्ता को 11,843 वोट मिले हैं, जबकि manoj kushwaha को 10,628 वोट हासिल हुए हैं। वीआईपी पार्टी के नीलाभ कुमार को अब तक महज 578 वोट ही हासिल हुए हैं, वो तीसरे नंबर पर है, जबकि एआईएमआईएम के गुलाम मुर्तजा अंसारी को भी लगभग इतने ही वोट मिले हैं, उन्हें 546 वोट मिले हैं, वो चौथे नंबर पर हैं। आरजेडी के बागी शेखर सहनी को 514 वोट हासिल हुए हैं। तो ये अब तक का परो, पूरा का पूरा लबोलुबाब है। इस परिणाम और रुझान को लेकर तीन राउंड की गिनती समाप्त हो चुकी है, 23 राउंड तक गिनती होनी है। कुढ़नी प्रखंड बहुत बड़ा है, इसमें उनचालीस पंचायत आते हैं और ऐसे में अभी इंतजार करना होगा ये कहने के लिए कि कौन चुनाव जीत सकता है। अब तक के रुझानों ने ये बता दिया है कि यहां पर बेहद कांटे की लड़ाई होने जा रही है। BJP आगे जरूर है, लेकिन वो कब तक आगे रहेगी ना BJP कह सकती है और ना ही manoj kushwaha ये कह सकते हैं कि वो कब BJP को पछाड़ सकते हैं। अब देखिए आगे क्या कुछ होता है, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। साथ ही साथ हमारे सहयोगी सुंदरम भी वहां मौजूद हैं, उन्होंने नीलाभ कुमार से भी इस रुझानों पर बात की है, क्या कुछ उन्होंने कहा है आप आगे सुन सकते हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।